हेलो गैज, विलकाम बैक टू टेलेवोट रीपले इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं ZTV के नए शो के बारे में और कुछ प्रोग्रामिंग चेंजिस के बारे में ZTV का जो नए शो है जाने जाने हम मिले आयोशी कुराना और वरत अलावत का सीरिल है अब तक सीरिल की कहानी है अब तक सीरिल के प्रोमोस चलाए जा रहे थे प्रोमो में डेट भी बता दी गई थी 11 नवंबर की लेकिन टाइम स्लोट अब तक रिवील नहीं करी थी ZTV वाली टाइम स्लोट जो है वो थोड़ा लेट रिवील करते होते हैं अब शोग की जो टाइमिंग है वो भी रिवील कर दी गई है ओफिशिली फाइनलाईज कर दी गई है यह जो नया सीरिल ने हमें रोज साड़े नौ बजे की टाइम स्लोट पे देखने को मिला करेगा जो टाइम स्लोट दी गई है सीरिल को वो बढ़िया वाली बजे की अच्छी टाइम स्लोट पे सीरिल लाए करेगा जहां पर TRP लाने की अवशकत है और लेकर आ भी सकता है और भी यानि की रिप्लेस करने जा रहा है ZTV के लॉग रेनिंग सीरिल कुंडली भागे को जो की इतने जादा लंबे समय से हमें यही टाइम स्लोड पे साड़ेनो वजे पे देखने को मिलता आया है TRP रेटिंग के मामले में भी ZTV के लिए best performer है most of the times कुंडली भागे अब कुंडली भागे के साथ क्या होगा क्या यह बंद हो जाएगा obviously not जब इतना अच्छा सीरिल इतने लंबे समय से जन रहा है तो इसको बंद क्यों करेंगे तो गाई से बंद नी होगा इसकी टाइम स्लोड भी बदल दी जाएगी तो नए शोगे आने से कुंडली भागे की टाइमिंग बदल कर 10 बजे की कर दी जाएगी 10 पीम पी टाइम स्लोड पे अब से कुंडली भागे आया करेगा यानि कि 11 नमंबर से चीज आपको देखने को मिलेगा जैसी नया सीरिल इसकी जगा ले लेगा साड़े 9 बजे पे तो ये आदा घंटा लेट हो जाएगा और चला जाएगा 10 बजे की टाइम स्लोड पे मेरे उपीनियन में जी टीवी कई बार जोड़े मुश्किल डिसीजन लेता होता है लेकिन ये जो डिसीजन है एक्चुल में काफी बड़िया डिसीजन हो सकता है मेरे उपीनियन में मुझे लगता है कि ये काफी बेनिफिशियल साबित हो सकता है दोनों ही सीरिल के लिए और जी टीवी की दोनों टाइम स्लोड के लिए यहाँ पर हो सकता है साड़े नो बज़े पे जो नया सीरिल है वो भी चली ही जाए कुमकुम भागे की काफी ज़यदा ओडियन्स उसको देख लिए एंड कुंडली भागे के लिए जो ओडियन्स मेट कर रही है मेबी वो भी उसमें ट्यून इन हो जाए जो कि इतने लंबे समय से सीरिल साथ जुड़े होते है आदे घंटे का जो टाइम है मुझे नहीं लगता सीरिल की ट्यार पी रेटिंग को अफेक्ट करने वाला है मेरे ऑपीनियन में अभी तक मुझे यहीं लग रहा है कि जो नूब है उनका जो इडिसीजन है काफे ब्रिलियन्ट साबित हो सकता है उनके लिए और ट्यार पी रेटिंग में उनके लिए फायदा हो सकता है साड़े 9 बजे और 10 बजे दोनों की टाइम स्लोट से यह हो सकता है कि दोनों ही शोज का फायदा हो क्यूंकि कुंडली भागे तो अच्छा हिट है यह उसके साथ 10 बजे की जो टाइम स्लोट है वहाँ पर उनको शो के कॉंटेंट पर डिपेंड गरता है कि टीर पेची लेकर आप आप आएगा या नहीं लेकर आप आप आएगा तो इस तरह से कुंटली भागे का जो टाइम स्लोर चीज है हमें 11 नवंबर से देखने को मिलने वाला है जब से नया सीर लाएगा कॉमेंट से मिताइए कुंटली भागे के फैन्स आप इस टाइमिंग चेंज के साथ खूश हैं सैटिसफाइड हैं या फिर आप दूखी हैं नहीं देख पाएंगे आने वले दिनों में जी टीवी के और अपडेट्स के लिए और नए शोस की नियूज के लिए हमें सब्सक्र